आज मैं आपके लिए maad bhaat chokha की recipe लेके आई हूँ। अगर आपका मन ना करे कुछ तेल मसाला खाने का या अगर आप डिहाइड्रेशन है तो आप इस recipe को ज़रूर बना सकते हैं। तो ये लिया है मैंने उसना चावल, जिसे Boiled rice बोलते हैं, स्टीम rice बोलते हैं, तो उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है अगर आप maad bhaat chokha बनाना चाहते हैं तो। मैंने चावल को बहुत अच्छे से तीन से चार पानी से मैंने धो लिया है और ये चावल वज़न से डेढ़ सौ ग्राम है। अब इसके बाद एक आलू लेंगे, उसे भी मैंने तीन से चार पानी से अच्छा से धो लिया है और इसे पानी में ही रखे रहेंगे क्योंकि अगर कुछ इसमें और भी डर्ट वगैरह है तो अच्छे से फूलेंगे और ये गिर जाएंगे। तो चावल को मैं कुकर में डाल देती हूँ और इसका मैं तिगुना पानी डाल रही हूँ। डेढ़ सौ ग्राम है तो बस तीन गुना पानी डाल दिया है मैंने और एक आलू डाल दिया है। ये recipe बस पंद्रह मिनट की है और इसे मीडियम फ्लेम पे हमें तीन विसिल लगाना है। मीडियम फ्लेम पे बस तीन विसिल। तो ये विसिल हो चुका है। तीसरा विसिल मैं कुकर को ऑफ़ कर देती हूँ। तो अब कुकर को जब ठंडा हो जाए तो इसे कुकर को खोल लेंगे। तो ये देखिए, ये बन के तैयार हो चुका है और एक बार इसे चेक कर लेंगे चावल सॉफ्ट हुए हैं कि नहीं। देखिए चावल सॉफ्ट हो चुके हैं। तो ये देख लिए बहुत अच्छे से बने हैं और चावल काफ़ी खिले खिले भी हैं। ये मार एब्जॉर्ब कर लेता है ये चावल। और आलू जो है ये भी बॉइल्ड हो चुका है इसी में, इसे भी निकाल लेंगे और इसका chokha बनाएंगे। तो मैं ये पानी में डाल देती हूँ आलू, ताकि आलू बहुत गर्म है और ये ठंडा हो जाए। तो ये देखिए अब चावल को एक बार इस तरीके से ऐसे मिला देंगे ताकि थोड़ा मैशी हो जाए चावल। ये देखिए इस तरीके से ये बहुत झटपट बन जाने वाली recipe है। ये देखिए अब इसके बाद मैं इसका जो छिलका है आलू का हटा देती हूँ और इसका chokha बनाएंगे। ये आप उन दिनों खा सकते हैं जब कुछ झटपट हो बनाना। नमक स्वाद अनुसार मैंने डाल दिया है chokha के लिए और कच्चा तेल डालेंगे सरसों का, हरी मिर्च और प्याज। ध्यान रहे कि तेल को हमें कच्चा डालना है। मैं मैशर यूज़ कर रही हूँ आलू को मैश करने के लिए। आप चाहे तो हाथ से या कुछ और से भी आप यूज़ कर सकते हैं इसको मैश करने के लिए। अब इसको मिला लेंगे अच्छी तरीके से।
तो ये देखिए chokha बन के तैयार हो चुका है। और ये मैं Tisiyauri थोड़ा तल ले रही हूँ। Tisiyauri की recipe आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। जब तेल गरम हो जाए एकदम, तभी Tisiyauri को डाला जाता है इसे भूनने के लिए, डीप फ्राई करने के लिए। तो ये देखिए, अब चावल को सर्व कर लेते हैं। Tisiyauri भी मैंने भून के निकाल लिया है। अचार डाल देते हैं, chokha और ये Tisiyauri, नमक इम्पॉर्टेंट चीज़, सबसे इम्पॉर्टेंट। और ये घी, इससे maad bhaat chokha में ये टेस्ट बढ़ाएगा। अगर आप लूज मोशन से भी आप गुजर रहे हो तो ये recipe आपके लिए बेस्ट होने वाली है। तो अगर आपको अच्छी लगी मेरी recipe तो लाइक और शेयर करें।